अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको passport की वेबसाइट ओपन करना पड़ेगा। गूगल ओपन करिए, यहाँ पर आप टाइप करिए passport इंडिया, तो यहाँ पर इस तरह की वेबसाइट खुलकर आएगी, passport India dot G O V dot in. इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप तो passport की वेबसाइट ओपन हो जाएगी आपके सामने। ये नोटिफिकेशन आप क्लोज़ कर देंगे और यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे बहुत से ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, जैसे new registration, existing user ID यानी कि लॉगिन जिनकी आईडी पहले से बनी हुई है, चेक अपॉइंटमेंट अवेलेबिलिटी और यहाँ पर ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। अब यहाँ पर अगर आपकी आईडी बनी हुई है तो एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन में आपको लॉगिन हो जाना है। अगर आपकी आईडी पहले से नहीं बनी हुई है तो यहाँ पर न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस पेज पर आप पहुँच जाएंगे। यहाँ से आप अपना passport ऑफिस सेलेक्ट करेंगे, किस passport ऑफिस के तहत आपका ज़िला आता है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना नाम डालेंगे, सरनेम होगा तो सरनेम डालेंगे, date of birth, email ID. और यहाँ पर आपको ध्यान रखना, अगर ईमेल आईडी आपको अपनी आईडी बनाना है passport की तो यहाँ पर यस कर देंगे। अगर आप कोई अलग से आईडी क्रिएट करना चाहते हैं, अलग से आईडी अपने मन से टाइप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है अपनी आईडी। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड टाइप करना है, कंफर्म पासवर्ड करना है। यहाँ पर हिंट क्वेश्चन एक है, इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और हिंट क्वेश्चन में ऐसा क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे जो आपको याद रहे। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा डालेंगे और रजिस्टर पर ओके कर देंगे। आपकी ईमेल आईडी पर एक लिंक आएगा, उसको क्लिक करेंगे और आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको वैसे ही होम पेज पर आना है और एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर मैं होम पेज के ऊपर आ जाता हूँ और यहाँ पर एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक कर लेता हूँ, यानी कि मेरी आईडी पहले से बनी हुई थी, मैंने बना लिया था। अब यहाँ पर आपको अपना लॉगिन आईडी डालना है जो आपने बनाया होगा और उसके बाद कंटिन्यू करना है। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड टाइप करना होगा जो आपने क्रिएट किया होगा और यहाँ पर ये इमेज आपको इस बॉक्स में टाइप करना है। तो चलिए जल्दी से इस इमेज को टाइप करके जल्दी से लॉगिन हो जाते हैं। ये देखिए मैंने इमेज को टाइप कर लिया और यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। अब ये हो गया लॉगिन। दोस्तों एक बात ध्यान रहे, एक आईडी के ऊपर आप पांच फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया है व्यू फॉर्म का, भरा हुआ फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं और सेकंड वाले ऑप्शन से आप री इशू के लिए और फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं अप्लाई पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको कोई भी लिंक नज़र नहीं आएगा क्योंकि वेबसाइट अपडेट कर दी गई है। यहाँ पर ब्लैक कलर में लिखा हुआ है, ब्लू कलर का कोई लिंक नहीं, नहीं नज़र आ रहा है। लेकिन यहाँ पर जब आप छोटा सा देखेंगे तो आपको लिखा हुआ नज़र आएगा click here to fill application form online. यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर आप माउस ले जाएंगे आपके सामने ब्लू कलर का ये हो जाएगा, ये इस तरह से ब्लू कलर का हो जाएगा। अब यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है जहाँ के आप निवासी हैं, जहाँ के आप रहने वाले हैं।
उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर ऑटोमेटिक आप चले जाएंगे। अब यहाँ पर नॉर्मल passport अप्लाई करने के लिए फ्रेश passport पर क्लिक करेंगे, नॉर्मल पर क्लिक करेंगे और नॉर्मली 36 पेजेस का बनता है। इन तीनों ऑप्शन को पहले वाले पर क्लिक कर लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप करना है। नाम टाइप करने के बाद अगर सर नेम होगा तो नीचे टाइप कर दें और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है क्या आपने कभी अपना नाम चेंज किया है या कोई और नाम है आपका, तो यहाँ दोनों ऑप्शन पर मैं नो कर देता हूँ। अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर टाइप कर देता हूँ और यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ में आप अपने सिटी का नाम डाल देंगे, अपने स्टेट का सेलेक्ट कर लेंगे जो स्टेट के आप रहने वाले हैं और उसके बाद यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक आ जाएगा, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर मैरिटल स्टेटस डालना है, आप शादीशुदा हैं तो शादीशुदा यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, वरना आप सिंगल सेलेक्ट कर लें। पैन कार्ड है तो पैन कार्ड नंबर डाल सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड है तो वोटर आईडी कार्ड नंबर डाल सकते हैं, नहीं भी डालेंगे तो आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। अब यहाँ पर आप सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉय सेलेक्ट कर लें। अगर आप कोई काम करते हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं तो प्राइवेट जॉब सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया क्या आपकी पति या पत्नी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, तो यहाँ पर अगर यस है तो यस कर देंगे, नो है तो नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एजुकेशनल स्टेटस डाल देंगे, क्या क्वालिफिकेशन है आपकी। तो यहाँ पर मैं जैसे ग्रेजुएट एंड अबव लगाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेवन पास और लेस लगाया तो यहाँ पर दिखा रहा है कि आपका ईसीआर passport बनेगा, मतलब अनपढ़ वाला passport बनेगा। अगर टेंथ पास या फिर हाई स्कूल पास या फिर ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएट लगाएंगे तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक यस या नो सेलेक्ट हो जाता है कि आपका कौन सा passport बनेगा। तो यहाँ पर मैंने ग्रेजुएट लगाया तो यहाँ पर यस सेलेक्ट हो गया, मतलब ईसीआर कैटेगरी में नहीं आते हैं, मेरा passport ECNR बनेगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट वाला ऑप्शन जो दिख रहा है आपको विजिबल मार्क करके लिखा हुआ है, इसको आपको खुला हुआ छोड़ देना है, यानी कि इसमें कुछ टाइप नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आधार नंबर वाला एक ऑप्शन दिया गया है। अगर आप अपना आधार नंबर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आधार नंबर डालकर यस कर देंगे, अगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप नो करके इसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपसे अपना फादर नेम पूछेगा और आपसे आपका मदर नेम पूछेगा। तो यहाँ पर सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर फादर नेम डाल देता हूँ और यहाँ पर मदर में मदर वाला नेम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे आपका पूरा एड्रेस पूछा जा रहा है। जैसा कि आपके आधार के ऊपर या बैंक पासबुक के ऊपर आपका एड्रेस होगा, वैसे ही आपको पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर टाइप कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, अपना ज़िला सेलेक्ट करना है और यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ अब आप अब आपको अपना थाना सेलेक्ट करना है। थाना बिल्कुल सही सही सेलेक्ट होना चाहिए, थाना और पिन कोड बिल्कुल सही सही होना चाहिए, क्योंकि उसी एड्रेस के ऊपर passport डिलीवर्ड होता है। तो यहाँ पर पिन कोड मैं डाल देता हूँ, उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर भी ऐसा डालेंगे जो आपका हर टाइम स्टार्ट रहे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपसे पूछ रहा है कि क्या आपका परमानेंट एड्रेस है, तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। ये डिटेल आपने जो दी है ये परमानेंट एड्रेस है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या आपका कोई प्रेजेंट एड्रेस है, मतलब परमानेंट एड्रेस दूसरा हो और प्रेजेंट एड्रेस दूसरा हो। तो अगर यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस दूसरा है तो इसको नो कर देंगे और आपका जो प्रेजेंट एड्रेस होगा वो यहाँ पर डाल देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस ही प्रेजेंट एड्रेस है, मतलब जो परमानेंट एड्रेस है उसी के ऊपर आप रह रहे हैं, तो यहाँ पर सिर्फ दोनों ऑप्शन में आपको यस कर देना है और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे आप न्यू ऑप्शन पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर इस तरह से आपको वेरीफाई करेगा, इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछेगा एक इमरजेंसी कांटेक्ट दे दीजिए। आप अपने भाई बहन या कोई रिश्तेदार या कोई फ्रेंड का आप दे सकते हैं इमरजेंसी में कांटेक्ट नंबर, नाम और एड्रेस, और ईमेल आईडी अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो नहीं भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ भी आप एक इम्पॉर्टेंट पेज के ऊपर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या कभी आपने passport अप्लाई किया है, उसकी डिटेल है आपके पास, तो यहाँ पर डिटेल नॉट अवेलेबल के ऊपर टिक करेंगे, आपने passport कभी नहीं अप्लाई किया है, और यहाँ पर नो कर देंगे, मतलब आपने कभी passport अप्लाई नहीं किया है, कोई भी डिटेल नहीं है आपके पास। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहे हैं इस सब में आपको नो कर देना है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या कोई आपके ऊपर केस चल रहा है, कोई मारपीट का या कोई मुकदमा ऐसा चल रहा है, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको पढ़ लीजिएगा आप। अगर आपके ऊपर कोई केस चल रहा है, अगर आपके ऊपर कोई केस नहीं चलना है तो यहाँ पर सारे ऑप्शन पर नो लगा देना है। सारे ऑप्शन पर नो करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपसे passport की डिटेल एक बार फिर से चेक करने के लिए पूछेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा passport आपका इस तरह से बनेगा। यहाँ पर आपका नाम चेक करना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिंक चेक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जन्म स्थान चेक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ अपना father name, mother name with spelling के साथ चेक कर लेना है। और यहाँ पर आपको पूरा एड्रेस जो आएगा आपके passport पर वो एक बार फिर से चेक कर लेना है कि passport की डिटेल सारी आधार कार्ड के हिसाब से है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि प्रूफ ऑफ बर्थ में आप क्या देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको वो आइटम सेलेक्ट करना है, वो सर्टिफिकेट सेलेक्ट करना है जो आपको देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर आपको सिंपली अगर आपका आधार कार्ड बिल्कुल सही सही है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं है उसके अंदर, और डेट ऑफ बर्थ आपकी बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है आपको।
और उसके बाद यहाँ पर प्रूफ ऑफ प्रेजेंट एड्रेस का एक प्रूफ दे देना है। जैसे कि यहाँ पर आप आर्म लाइसेंस दे सकते हैं या फिर आधार कार्ड भी दे सकते हैं या बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, जो भी आपकी मर्ज़ी हो, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट हो वो आपको सेलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ बैंक की पासबुक और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट डिटेल आ गई है। यहाँ पर अगर आपसे पूछा गया है क्या आप नोटिफिकेशन मोबाइल पर चाहते हैं सारी, तो यहाँ पर आप इसको सिंपली नो कर दीजिएगा। अगर आप इसको यस कर देते हैं तो आपसे पचास रुपये और एक्स्ट्रा लिया जाएगा। तो आप सारी डिटेल इंटरनेट पर ही चेक कर सकते हैं ऑनलाइन, तो यहाँ पर इसको आप नो कर दीजिएगा। अगर आप यस करेंगे तो आपको पचास रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा passport ऑफिस में। नो करने के बाद यहाँ पर आपको अपना प्लेस डाल देना है जहाँ से आप फॉर्म भर रहे हैं या जहाँ पर आप रह रहे हैं। उसके बाद I agree पर क्लिक कर देना है और उसके बाद सबमिट फॉर्म कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट में एक सबमिट फॉर्म वाला ऑप्शन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करके आप फॉर्म को सबमिट कर देंगे फाइनली। अब यहाँ पर आपसे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट का ऑप्शन आ चुका है। आपसे पूछा जा रहा है कि पे करके आप शेड्यूल अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। आप चाहे तो चालान निकाल सकते हैं, बैंक जाकर चालान जमा कर सकते हैं। अगर बैंक नहीं जाना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जैसे credit card, debit card, net banking, UPI. उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप डिटेल चेक करिए, उसके बाद फिर नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे आपके सिटी का अपॉइंटमेंट पूछा जा रहा है। अगर आपके सिटी में passport ऑफिस अवेलेबल है तो यहाँ पर उसका भी नाम होगा। अगर आपके सिटी में passport ऑफिस अवेलेबल नहीं है तो आपको अपना नियरेस्ट passport ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रहे, हो सकता है आपके सिटी में passport ऑफिस अवेलेबल हो, तो यहाँ पर ध्यान से चेक कर लीजिएगा क्या आपके सिटी में passport ऑफिस अवेलेबल है। है तो ठीक है, नहीं है तो आपको नियरेस्ट passport ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है। passport ऑफिस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो नीचे की तरफ कैप्चा इमेज दिख रही है इसको टाइप कर देना है इस बॉक्स के अंदर। मैं जल्दी से टाइप कर देता हूँ और नेक्स्ट कर देता हूँ। टाइप करने के बाद आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर अपॉइंटमेंट वाले पेज के ऊपर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रहे, जैसे सत्ताईस ग्यारह का अपॉइंटमेंट आपको मिल रहा है, यानी कि डेट आपको चेक करनी है कितनी डेट का अपॉइंटमेंट मिल रहा है। अगर यही बुक करना चाहते हैं तो ठीक, नहीं बुक करना चाहते हैं इस डेट में तो यहाँ पर कैलेंडर वाला ऑप्शन जो दिख रहा है इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर ग्रीन कलर की जो डेट दिख रही है, यानी कि इन डेटों में passport का अपॉइंटमेंट अवेलेबल है। तो यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर पे एंड बुक वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर पे एंड बुक अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप पेमेंट वाले पेज के ऊपर पहुँच गए हैं। आप एसबीआई से पेमेंट कर सकते हैं, नॉन एसबीआई नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आप एसबीआई के क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, अदर बैंक के डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं और सबसे नीचे की तरफ यूपीआई वाला ऑप्शन दिया गया है, यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। जो भी मर्जी हो पेमेंट ऑप्शन का, उस मर्जी से आप पेमेंट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप एसबीआई का सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर क्लिक here करेंगे और यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग का लॉगिन आईडी पासवर्ड डालना है। अगर आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। अब लॉगिन आईडी पासवर्ड डालने के बाद या डेबिट कार्ड की डिटेल डालने के बाद जब फाइनली पेमेंट हो जाएगा तो आपको इस तरह का अपॉइंटमेंट नज़र आएगा आपकी स्क्रीन के सामने। आपको इसको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद आपको एक एड्रेस प्रूफ लेना है, जैसे आधार कार्ड हो गया और बर्थ सर्टिफिकेट है तो बर्थ सर्टिफिकेट भी ले लेना है। बैंक पासबुक अगर होगी तो बैंक पासबुक ले लें और अगर हाई स्कूल पास है तो हाई स्कूल का सर्टिफिकेट आपको ज़रूर रखना है अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए। आपको सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल कैरी करना है और सबकी एक एक फ़ोटो कॉपी करा लेनी है। सबसे ऊपर आपको अपॉइंटमेंट की जो स्लिप मिली होगी उसको लगाना है। उसके बाद उसके बाद आप आधार कार्ड या फिर बैंक पासबुक लगा सकते हैं फ़ोटो कॉपी। उसके बाद आपको जो टाइम मिला हुआ है, जो डेट मिली हुई है, उस डेट में उस टाइम पे आपको passport ऑफिस पहुंचना है। सारी डिटेल आपकी फाइनली सबमिट होने के बाद वहाँ जब आपकी सारी डिटेल सबमिट हो जाएगी, एक पुलिस रिपोर्ट भेजी जाएगी आपके थाने में। आपको अपना पहचान पत्र या फिर अपना आधार कार्ड और एक फ़ोटो थाने ले जाना है, वहाँ पर इंक्वायरी करा लेनी है। उसके बाद वो इंक्वायरी जाती है एसपी ऑफिस, यानी कि जिसको बोलते हैं एलआईयू ऑफिस या सीआईडी ऑफिस की जांच बोलते हैं। उसमें आपको एक आधार कॉपी, एक फ़ोटो देना है और आपकी जांच सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका passport 15 से 20 दिन के अंदर बन के आपके घर पर मिल जाएगा। दोस्तों ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इससे रिलेटेड अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.